जैसा कि आप सबको ऑलरेडी पता है कि सूर्य ग्रहण लगने वाला है चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। जो ग्रहण की टाइमिंग होगी वो दस बज के उनसठ मिनट से ग्रहण स्टार्ट होगा, जो दोपहर तीन बज के सात मिनट तक रहेगा। लगभग चार घंटों का ये ग्रहण लगने वाला है। तो ग्रहण के दौरान ग्रहण का सबसे ज़्यादा दुष्प्रभाव ऐसा माना जाता है कि एक प्रेग्नेंट लेडी के ऊपर पड़ने के चांसेस होता है। ऐसा इंडियन ट्रेडिशन के अंदर और ज्योतिष शास्त्र के थ्रू माना जाता है। जितनी भी प्रेग्नेंट लेडी होती हैं सभी की प्रेगनेंसी में ग्रहण आता ही है। ये क्यों आता है? क्योंकि जो एक साल होता है, एक साल के अंदर चार बार या दो बार या तीन बार ग्रहण लगता है। मिनिमम दो बार और मैक्सिमम चार से पाँच बार ग्रहण लगता है। मेरी प्रेगनेंसी में भी तीन बार ग्रहण लगा हुआ था। मैंने किन नियमों का पालन किया और अपने बच्चे को सुरक्षित रखा, उन सारी चीज़ों के ऊपर बात किया जाएगा। मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने कैसा एक्सपीरियंस किया, इस बारे में भी हम जरूर चर्चा करेंगे। तो चलिए गाइस, मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। यहाँ इस वीडियो में आपको क्या क्या करना है और क्या क्या नहीं करना है एक प्रेग्नेंट लेडी को, वही बातें बताई जाएंगी। ग्रहण स्टार्ट होते ही आपको नहा धोवा के एक कमरे में बैठ जाना है। अगर नियम की बात करें तो आपके हस्बैंड चाहे तो ग्रहण के नियम का पालन कर सकते हैं और चाहे तो ग्रहण के नियम का पालन नहीं भी कर सकते हैं। कोई कंपलसरी नहीं है हस्बैंड के लिए, लेकिन आपके लिए बहुत ज़रूरी है ग्रहण के नियमों का पालन करना। अब क्या करना है कि आपको अपनी लंबाई का धागा कट कर लेना है। उजला लाल सफ़ेद रंग का धागा होना चाहिए। एक नारियल रख लेना है। आप जिस भगवान में विश्वास रखती हैं उनका मंत्र जाप कीजिए, उनका बार बार नाम लीजिए। अब यह है कि आ, कुछ महिलाएं ऐसा कहती है खाने पीने की चीज़ें, मीठी चीज़ें या तीखी या जो वो खाना चाहती हैं वो खा सकती हैं कि नहीं। देखिए, ग्रहण के दौरान आराम से आप खा पी सकती हैं, क्योंकि अगर आप इस समय नहीं खाती हैं तो हो सकता है कि बच्चे को कोई प्रॉब्लम आ जाए, हो सकता है कि आपकी तबीयत बिगड़ जाए। तो खुद को हेल्दी रखने के लिए खा सकती हैं। और शास्त्रों में ये चीज़ें लिखी हुई होती है कि प्रेग्नेंट लेडी, ये छोटे बच्चे होते हैं या फिर जो बुजुर्ग होते हैं जिन सबको टाइम पे दवाइयाँ लेनी होती है, अपना ख्याल बहुत ज़्यादा रखना होता है, तो उन लोगों को कोई मना नहीं होता, वो खा पी सकते हैं, पानी भी पी सकते हैं। सब में तुलसी के पत्ते डाल लीजिए। आपकी दवाई का समय हो रहा है, आप दवाई खा लीजिए, लेकिन कोशिश कीजिए एक ही कमरे में रहें। अगर घर बड़ा है तो घर के अंदर घूम सकती हैं, लेकिन आपके ऊपर कोई भी हार्मफुल किरण नहीं पड़ना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और साथ में ध्यान रखना है टीवी और मोबाइल को टच मत कीजिए इस दिन, मत देखिए चार घंटे के दौरान, क्योंकि ये देखने से इससे भी चांसेस होती है रेडिएशंस के। इसलिए मैं बार बार मना करती हूँ कि टीवी मोबाइल आप नहीं देखें तो ज़्यादा अच्छा है। और भी आपको कुछ पूछना है तो मुझे नीचे कमेंट कर सकती हैं। अब यह है कि पूजा समाप्त होने पे, यानी कि ग्रहण समाप्त हो गया, तब हमें क्या करना है, कौन सी पूजा करनी है। ग्रहण समाप्त होते ही धागे को गमले की मिट्टी में दबा दीजिए या पानी के बहाव में फेंक दीजिए। और जो नारियल है उसका प्रसाद सभी को बांट दीजिए, सभी को खाने के लिए, वो बहुत अच्छा होगा। बस आपको नहीं खाना है उस नारियल का प्रसाद, क्यों? क्योंकि वो एक ग्रहण का प्रसाद है और ग्रहण को अशुभ माना जाता है, जो शास्त्रों के अनुसार ऐसा बताया जाता है। इसके बाद आपसे कोई भी गलती हुई हो तो खुद नहा धोवा के मंदिर को भी क्लीन करके उसके बाद आप पूजा पाठ करके अपनी जो भी गलती है भगवान से बोल सकती है। भगवान आपकी सारी गलतियों को भी माफ़ करेंगे।
अब यह कि ये जो ग्रहण है वो कौन कौन से देशों में दिखाई देने वाला है। ये जो ग्रहण है ये दक्षिण अफ्रीका के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर और भी कई कंट्रीज में दिखाई देने वाला, लेकिन ये भारत में दिखाई नहीं देगा। और जब ये भारत में नहीं दिखाई देगा तो भारत में सूतक भी इसका मान्य नहीं होगा, और अगर मान्य होता भी ना तो सूतक ग्रहण के बारह घंटे पहले लग जाता है, तो वो भी नहीं लगने वाला है सूतक, इसलिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जितने भी मैंने यहाँ नियम बताए वो आप नियम का पालन कर भी सकती हैं या नहीं भी कर सकती हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जो भारत में जो है वो बिल्कुल ग्रहण नहीं लगेगा, इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। I think guys मैंने यहाँ आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अभी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye and take care.